Good morning students. Today we will start exercise 10.1. In this exercise we draw a line. तो लाइन आपको पता है कि दोनों एंड से एक्सटेंड कर सकते हैं, आप उसको इस एंड से भी एक्सटेंड कर सकते हो और इस एंड से भी एक्सटेंड कर सकते हो। तो इसमें लेकिन पॉइंट गिवन है ए और बी, तो हमने यहाँ पे पॉइंट मेंशन कर दिए ए और बी ऑन द लाइन। फिर ये कहता है take a point C outside it. अब यहाँ पे लाइन पे पॉइंट नहीं है, पॉइंट आपका कहीं बाहर है, उस पॉइंट का नाम है सी। ये कहता है draw a line parallel to A B using ruler and compass. देखो आपने यहाँ पॉइंट लिया, आप इस पॉइंट को यहाँ भी ले सकते हो क्योंकि वहाँ लाइन नहीं ड्रॉ होगी। ये कहते हैं इस पॉइंट से लाइन पास करो जो पैरेलल है किसके, ए बी के। और पैरेलल लाइन कौन सी होती है, जिनके बीच का डिस्टेंस, पैरेलल लाइन का क्या मीनिंग होता है, इस लाइन और इस लाइन के बीच का जो डिस्टेंस है वो थ्रू आउट सेम होना चाहिए। तो अगर आपको पैरेलल लाइन ड्रॉ करनी है, ये लाइन पैरेलल है जो किसमें से पास हो रही है, पॉइंट सी में से। तो चेक डिस्टेंस, आप इसका डिस्टेंस जरूर चेक कर लेना, जितना डिस्टेंस यहाँ है थ्रू आउट ये डिस्टेंस क्या रहेगा आपका सेम। तो ये तो था आपका फर्स्ट क्वेश्चन जिसमें आपको एक लाइन दे रखी थी जिसपे दो पॉइंट थे ए बी, एक पॉइंट सी आपको उस लाइन से बाहर लेना था और उस पॉइंट से एक लाइन पास करनी थी जो पैरेलल थी किसके, ए बी के। अब आपको पैरेलल लाइन पता है कि इनके बीच का डिस्टेंस ऑलवेज क्या रहेगा, सेम। नेक्स्ट क्वेश्चन में गिवन है draw a line L, L draw करो, draw a perpendicular to L. L से आपको एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है at any point on L. L पे कोई भी पॉइंट लो, वहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। On this perpendicular choose a point X, वहां पे एक पॉइंट चूज करना है आपको X 4 centimetre away from L. देखो तीन, ए, इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं आपको। सबसे पहले आपको एक एल लाइन लेनी है, ये लाइन एल लिया आपने, इसको मेंशन कर दो, दिस इज लाइन, ये लाइन आपकी एल है। अब यहाँ पे आपको एक पॉइंट लेना है, ये लाइन आपकी एल हो गई, there is given one point, उस पॉइंट का नाम है एक्स, ठीक है। चूज ए पॉइंट, हमने पॉइंट एक्स चूज किया और वहां से परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। देखो लिखा हुआ है on this perpendicular choose a point X. तो पहले मैंने पॉइंट लिया है, फिर मैं वहां पे परपेंडिकुलर बना रही हूँ। तो परपेंडिकुलर का मतलब होता है एंगल 90 बनाना, तो आप 90 बना सकते हो। तो ये हो गया आपका परपेंडिकुलर, बिल्कुल स्ट्रेट आएगा।
This is 4 centimetre, ये क्या है आपको 4 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम एल। अब आपको एक ऐसा पॉइंट लेना है जो 4 सेंटीमीटर दूर होगा इस लाइन एल से। तो इसका मतलब क्या है, हम इस डिस्टेंस को ही 4 सेंटीमीटर मेज़र कर लेते हैं। तो देखो ये आपका डिस्टेंस है 4 सेंटीमीटर, अगर मैं मेज़र करूँ तो इसका पॉइंट देखो कहाँ आ रहा है, ये आ रहा है इसका पॉइंट। तो ये डिस्टेंस है आपका 4 सेंटीमीटर, इसने पहले ही दी। यहाँ से मुझे एक लाइन ड्रॉ करनी है और वो लाइन पैरेलल होगी इस। अब आप इस पॉइंट से वो लाइन ड्रॉ करो जिस लाइन का नाम क्या है आपका एम। ये एक लाइन है और इस लाइन का नाम एम है। This is 4 centimetre away from X. ये उस लाइन से 4 centimetre away from L, L line से 4 सेंटीमीटर अवे है एंड पैरेलल भी है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करनी है। लाइन पे एक पॉइंट मेंशन करना है जिसका नाम एक्स है। उस पॉइंट से हमें एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है और उस परपेंडिकुलर की लेंथ को मेज़र करना है 4 सेंटीमीटर। वहाँ पे एक पॉइंट मेंशन कर दो और वहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर दो जो कि पैरेलल होगी किसके, एल के। यहाँ गिवन है M is parallel to L, तो आप चेक कर लो एम पैरेलल है किसके, एल के। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 3। This is question number 3। L be the line and P be a point not on L. एक लाइन है जिसपे पॉइंट पी जो कि लाइन पे नहीं है। Through a point P draw a line M. उस पी पॉइंट से आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है एम जो पैरेलल है किसके, एल के। ये अभी तक हम करते हुए आ रहे हैं, कोई नई चीज़ नहीं है। गिवन है now join point P to any point Q that is mention on L. तो यहाँ पे कहाँ पे है वो, एल पे है। तो सबसे पहले आप एल पे एक पॉइंट क्यू लोगे, choose any other point R on M. तो देखो दो चीज़ें ली हैं यहाँ पे, एक पॉइंट क्यू कहाँ है, एल पे। हमने पहले से ही ऐसा लिया ताकि मैं एल यहाँ पे क्यू के साथ इसको ज्वाइन करूँ तो ये लाइन स्ट्रेट आई। अब ये कह रहा है choose any point R on M. ये एम है, एम पे मैंने any other point R choose किया। Through R draw a line P Q, a line, एक लाइन ड्रॉ करनी है आर से जो पैरेलल होगी किसके, पी क्यू के। तो सबसे पहले आपको पी और क्यू को ज्वाइन करना है। अब इसके पैरेलल एक लाइन लेनी है जो आर से पास हो रही है। तो ये देखो ये दोनों लाइन पैरेलल हैं क्योंकि इनके बीच का डिस्टेंस सेम है। अब ये कहते हैं let this meet L at S. जो एल लाइन है वो कौन से पॉइंट पे, एल पे एक पॉइंट एस है जहाँ पे वो लाइन मीट करेगी जो कि पैरेलल है किसके।
अब आपने जो ये लाइन बनाई है पी क्यू जो पैरेलल है किसके, आर एस के, और यहाँ से क्यू एस पैरेलल है पी आर। देखो ये भी इक्वल है, ये भी इक्वल है, ये डिस्टेंस इस डिस्टेंस के इक्वल है, ये डिस्टेंस इस डिस्टेंस के इक्वल है। ऐसा क्यों है? क्योंकि जो लाइन एम है वो पैरेलल है एल के। इट मीन्स एम लाइन, देखो समझना, एम लाइन पैरेलल है एल के, ये क्या दे रही है कि जो पी क्यू है वो किसके इक्वल होगा, आर एस के। आपने बताया कि डिस्टेंस क्या होता है, सेम होता है अगर लाइन पैरेलल हो। अब ये कह रहा है कि ये दोनों लाइन भी पैरेलल हैं। कौन सी लाइन? ये सिंबल है पैरेलल लाइन का, पी क्यू पैरेलल है आर एस के। ये हमें क्या दे रहा है, P Q parallel R S के, ये दे रहा है पी आर इक्वल है क्यू एस के। अब आपको पता है अपोजिट साइड्स इक्वल हों और ये बिल्कुल हमने परपेंडिकुलर भी ड्रॉ किया है, तो ये क्या बनेगी आपकी रेक्टेंगल। तो इसने फिगर पूछा है कि ये जब लाइन ज्वाइन की तो कौन सा फिगर बनता है, तो आपका रेक्टेंगल बनेगा। तो आपको ये सारी चीज़ें इसमें मेंशन करनी है। तो come, this is your exercise 10.1। Now come to the next exercise 10. This is exercise 10.2. In this exercise we construct a triangle. The given information is here. Construct triangle XYZ in which XY is given 4.5 centimeter, YZ is given 5 centimeter and ZX given 6 centimeter. तो सबसे पहले एक, अ, छोटी सी, अ, रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले यहाँ पे एक रफली ड्रॉ कर लो ट्रायंगल। ये रफ ट्रायंगल है जिसका नाम है एक्स वाई जेड। अब आपको पता है कि मुझे नीचे क्या लेना है और आपको साइड में क्या लेना है। अब ये देखो एक्स वाई कितना गिवन है आपको 4.5 एंड आपको X Y 4.5, Y Z given है 5 और जेड एक्स गिवन है 6। तो अब आपको पता है कि मुझे नीचे वाई जेड लेना, देखो ये आपकी चॉइस है, आप एक्स वाई भी ले सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि नीचे हम वाई जेड ही लेंगे, बट मैं नीचे वाई जेड ले रही हूँ। तो वाई जेड है आपका कितना है 5 सेंटीमीटर। तो with the help of scale draw 5 centimetre, ये 5 सेंटीमीटर हो गया। अब 5 सेंटीमीटर के बाद आपको देखो वाई एक्स लेना है जो कितना गिवन है 4.5। अब आपको ऐसे नहीं ड्रॉ करनी है लाइन, अब आपको क्या करना है, पहले कंपास को ओपन करना है 4.5, कंपास ओपन हो गया 4.5 और एक आर्क को ड्रॉ करना है यहाँ पे, ये ड्रॉ हो गया। नेक्स्ट पॉइंट जेड से, देखो आपको पॉइंट मेंशन कर लो, ये वाई से पॉइंट था और ये जेड से पॉइंट था। वाई से आपने मेजरमेंट लिए 4.5, अभी हमें पॉइंट नहीं मिला है, पॉइंट मिलेगा किसकी हेल्प से, फ्रॉम पॉइंट जेड से।
आपको from point Z we will take distance 6 centimetre, क्योंकि देखो जेड वाई गिवन है आपको 6 सेंटीमीटर, तो with the help of compass you open 6 centimetre. तो आपने 6 सेंटीमीटर लिया और इसको कट कर दो ताकि आपको पॉइंट मिल जाए। विदाउट पॉइंट आपको ज्वाइन नहीं करना है, जब तक ये पॉइंट नहीं मिलेगा आपकी ट्रायंगल फॉर्म नहीं होगी। अब आपको पॉइंट मिल गया, अब आप इसको ज्वाइन कर लो, तो ये बनी है आपकी ट्रायंगल एक्स वाई जेड। ये लेंथ मेजर की आपने कितना, 5 centimetre. This is question number 2. In this question construct an equilateral triangle of side 5.5. आपको पता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल में तीनों साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, तो एक साइड आपकी मेजरमेंट 5.5 है, अदर टू साइड्स की मेजरमेंट 5.5 होगी। तो बहुत ईजी है इसको ड्रॉ करना। सबसे पहले आप इसको 5.5 यहाँ से with the help of ruler आप ड्रॉ कर लो। ये लाइन ये एग्जैक्टली आपकी कितनी है, 5.5 सेंटीमीटर। अब आपको कुछ नहीं करना। अब मैंने कहा था कि ट्रायंगल बनाने के लिए हमें वो पॉइंट लेना चाहिए। अब सारी साइड इक्वल हैं तो आप इसी को मेजर करो और यहाँ से एक आर्क लगा दो, और पॉइंट लेने के लिए इसको यहाँ भी हमें 5.5 चाहिए तो दूसरी मेजरमेंट की नीड ही नहीं, तो आपको ये मिल जाएगा पॉइंट और आप इनको ज्वाइन कर दो तो ये बनेगी आपकी इक्विलेटरल ट्रायंगल। कोई भी बच्चा डायरेक्ट नहीं बनाएगा, विदाउट मेकिंग दिस पॉइंट आपको डायरेक्टली नहीं बनानी है। सो, ये ड्रॉ करना बहुत ज़रूरी है टू कंस्ट्रक्ट ए ट्रायंगल। तो ये देखो आपने 5.5 लिया है तो इसको भी मेंशन करो 5.5 सेंटीमीटर, ये भी है आपका 5.5 सेंटीमीटर। तो ये होगी आपकी equilateral triangle. Come to the next question. In question number 3 given that the triangle PQR, PQ measurement given है आपको 4 centimetre, QR 3.5 centimetre and PR given है 4 सेंटीमीटर। देखो इसके लिए आपको एक रफ फिगर जरूर ड्रॉ करना है। सबसे पहले आप ले लो इसमें, ये लिया हमने पी, क्यू और आर। देखो पी क्यू कितना गिवन है आपको 4 सेंटीमीटर, क्यू आर कितना गिवन है 3.5 centimetre and P R given है 4 सेंटीमीटर। अब आप अपनी कंस्ट्रक्शन शुरू कर दो। सबसे पहले आपको गिवन है पी क्यू, तो इससे बहुत हेल्प मिलेगी, आपकी गलती नहीं होगी। 4 सेंटीमीटर लेना है तो यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करो, ये लिया मैंने कितना 4 सेंटीमीटर, जिसका नाम क्या है P and Q, 4 centimetre. अब देखो यहाँ पे भी एग्जैक्टली 4 सेंटीमीटर लेना है तो पहले वही कर लेते हैं। ये 4 सेंटीमीटर हमारा वै-, वैसे भी ड्रॉ हो रखा है, तो इतना मैंने कंपास ओपन किया और यहाँ से एक आर्क लगा दी। अब इसको कट करने के लिए मुझे कितनी लेंथ चाहिए, आर क्यू, और आर क्यू कितनी गिवन है 3.5। तो अपना रूलर उठाओ, 3.5 यहाँ से मेज़र करो, ये हो गया आपका 3.5 और इसको कट कर दो तो आपको पॉइंट मिल जाएगा और इस पॉइंट को ज्वाइन कर दो with the P and Q.
तो ये हो गया आपका पी, तो ये लेंथ बन जाएगी आपकी, पॉइंट आपका आर है, पी आर, और ये बन जाएगी आपकी आर क्यू। तो बहुत इजी है कंस्ट्रक्ट करना आपको triangle. The last question of this exercise given that construct triangle ABC. AB given है 2.5 सेंटीमीटर, BC given है 6 सेंटीमीटर एंड AC given है 6.5 सेंटीमीटर। बट इसमें एक चीज़ और है, और भी बोला है इसने कि मेजर करो एंगल बी। कोई नहीं, फिर रफ फिगर ड्रॉ करो। देखो नीचे ए बी की बजाय क्या ले लो, बी सी ले लो, थोड़ा सा इजी हो जाता है। ये बी सी ले लिया हमने, कितना गिवन है 6 सेंटीमीटर, तो ऑब्वियसली ये पॉइंट आपका ए बन गया। अब ये ए बी है आपको गिवन है 2.5 सेंटीमीटर और ये आपका ए सी है दैट इज 6.5 सेंटीमीटर। आपको ये एंगल बी भी मेजर करना है। चलो अपना काम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बी सी लेते हैं, कितनी है 6 सेंटीमीटर, तो मैंने यहाँ से देखो ड्रॉ किया 6 सेंटीमीटर। नेम गलत मत करना, यहाँ पे बी और सी ही मेंशन करना है। अब देखो आपको 2.5 ओपन करना है, तो कंपास लो, पहले सबसे पहले कंपास को ओपन करो with the help of scale. ये आपका 2.5 हो गया, 2.5 से एक आर्क लगा दो। अब इसको कट करना है किससे, एसी से, जो 6.5 गिवन है, तो अपने कंपास से ओपन करो लेंथ 6.5 और इसको कट कर दो। मिल गया आपको पॉइंट। पॉइंट का नाम है ए। अब इस पॉइंट को ज्वाइन कर दो विद बी एंड सी। ये हो गया आपका ए बी जिसकी लेंथ है 2.5 और ये हो गया आपका ए सी जिसकी लेंथ है 6.5 सेंटीमीटर। ये आपकी 2.5 सेंटीमीटर। अभी क्वेश्चन ख़त्म नहीं हुआ है, आपको एंगल बी भी मेजर करना है। एंगल बी मेजर करने के लिए आप क्या यूज़ करोगे, प्रोटेक्टर, और प्रोटेक्टर का पॉइंट यहाँ मेंशन कर लो। ये पॉइंट आपने मेंशन किया, लाइन से लाइन को ज्वाइन किया तो ये एग्जैक्टली आपका 90 डिग्री आ रहा है, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे 90 डिग्री। तो एंगल जो बी मेजर किया है वो आपका 90 डिग्री है। क्वेश्चन नंबर 3 में मेजरमेंट रहती है, तो क्वेश्चन नंबर 3 में मेजरमेंट भी लिख लो। जो पी आर है वो आपका 4 सेंटीमीटर, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मेजरमेंट को नहीं भूलना लिखना कि आपने कितना लिया है वो मेंशन होना चाहिए, और पॉइंट भी प्रॉपर, जो पॉइंट जहाँ मेंशन है वो वहीं पे। तो ये थी आपकी एक्सरसाइज 10.2। I hope you can do this exercise with the given section. Have a good day.